तो दोस्तों, कुछ महीने से पाकिस्तानी मीडिया में J-10C एयरक्राफ्टों को लेकर काफी अधिक चर्चा बढ़ गया था, क्योंकि पिछले साल के अंत में पाकिस्तान के जो बड़बोले मंत्री है मतलब शेख रशीद, उनके द्वारा बयान देते हुए बताया गया था कि पाकिस्तान डे परेड मतलब 23 मार्च के दिन पाकिस्तान के परेड में J-10C एयरक्राफ्टों को शामिल किया जाएगा और पाकिस्तान ने China से J-10C एयरक्राफ्टों को खरीदा है। और अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान फाइनली अपने बेड़े में Chinese Made इन एयरक्राफ्टों को शामिल कर चुका है। असल में दोस्तों, द वीक के हाल ही के एक रिपोर्ट में खुलासा किया गया कि Pakistan Air Force में फ्राइडे मतलब शुक्रवार के दिन Chinese Made J-10C एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनल किया गया, जो कि J-10 एयरक्राफ्टों के सबसे आधुनिक वेरिएंट है। जबकि रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि China द्वारा पाकिस्तान को J-10C एयरक्राफ्टों के export variant J-10CE दिया गया है। पाकिस्तान के state own media broadcaster PTV के रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि एयरफोर्स में J-10C एयरक्राफ्टों को इनोग्रेट करते टाइम वहां पे पाकिस्तान के Prime Minister Imran Khan भी प्रेजेंट थे। जबकि पीटीवी के रिपोर्ट में एक वीडियो को फीचर करते हुए पांच J-10C एयरक्राफ्टों को दिखाया गया और साथ ही साथ एयरक्राफ्टों को tarmac में भी दिखाया गया। रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि असल में ये introduction ceremony Pakistani air force के बेस Kamra में आयोजित किया गया था। दोस्तों, Pakistan Air Force की तरफ से इन एयरक्राफ्टों को इंट्रोड्यूस करने के जो सेरेमनी आयोजित किया गया था उसे Dragon from East का नाम दिया गया। जबकि Pakistan Air Force की तरफ से यह भी क्लेम किया जाता है कि एयरक्राफ्टों को लेके पिछले साल ही समझौता हुआ है और एक साल के अंदर ही China के द्वारा एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया गया। Pakistan Air Force का यह भी क्लेम है कि J-10C असल में एक omni-role एयरक्राफ्ट है जिसके पास matchless manoeuvrability का कैपेबिलिटी के अलावा एडवांस इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और हथियार है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि omni-role एयरक्राफ्ट के जो टर्म्स है यह असल में Dassault एविएशन के Rafale एयरक्राफ्टों के साथ इस्तेमाल होता है और Rafale एयरक्राफ्टों को ही दुनिया का पहला और एकमात्र omni-role एयरक्राफ्ट के रूप में भी देखा जाता है। जबकि दोस्तों, असल हकीकत को देखा जाए तो करीबन 10 साल से पाकिस्तान के अंदर J-10 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके चर्चा गरमाया हुआ था, पर इन एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है इस बात का खुलासा पिछले साल के दिसंबर महीने में ही हुआ, जब पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर शेख रशीद की तरफ से एक सम्मेलन में भाषण देते हुए बताया गया कि 23 मार्च के पाकिस्तान डे परेड में 25 J-10C aircraft हिस्सा लेगा। वैसे तो इस बात के बाद अंदाजा लगाया जा रहा था कि पाकिस्तान के द्वारा 25 एयरक्राफ्टों को China से खरीदा गया है, पर शेख रशीद का कहना है कि इन 25 एयरक्राफ्टों के द्वारा ही पाकिस्तान डे परेड में हिस्सा लिया जाएगा। जबकि शेख रशीद का यह भी कहना है कि J-10C असल में भारतीय वायुसेना का Rafale एयरक्राफ्ट का जवाब है। दोस्तों, पाकिस्तान के बेड़े में J-10C फिलहाल सबसे नया नवेला एयरक्राफ्ट है, जबकि इससे पहले पाकिस्तान के द्वारा अपने बेड़े में नए एयरक्राफ्ट के स्वरूप JF-17 एयरक्राफ्टों को शामिल किया जा रहा था, जो कि असल में चाइनीज ओरिजिन एयरक्राफ्ट है। और यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि JF-17 के मुकाबले में J-10C आकार में भी अधिक बड़ा एयरक्राफ्ट है और ज्यादा हथियारों को लेकर भी उड़ान भर सकता है। पीटीवी के वीडियो में जिन एयरक्राफ्टों को शोकेस किया गया है उन एयरक्राफ्टों को लेकर पाकिस्तानी मीडिया का यह भी दावा है कि इसमें फ्रंट साइड में I R मतलब infrared search and tracking system का इस्तेमाल किया गया है, जो एक तरीके का ऐसा सिस्टम है जो हीट सिग्नेचर को डिटेक्ट करते हुए मिसाइलों को डिटेक्ट कर सकता है। पर ये रडार के जैसे एक ऐसा सब्सटेंस नहीं है जो अपने लोकेशन को डिस्क्लोज करे। मतलब इस तरीके के सिस्टम से जहाँ पे एयरक्राफ्टों के द्वारा मिसाइलों को डिटेक्ट करना पॉसिबल है तो वहीं पे एयरक्राफ्टों के पोजीशन को भी छुपा के रखना पॉसिबल होगा, जो कि एयरक्राफ्टों के सर्वाइविलिटी को बढ़ा सकता है। और दोस्तों, ये Pakistan Air Force के बेड़े का एकमात्र ऐसा एयरक्राफ्ट है जो I R S T सिस्टमों से लैस होगा। जबकि पाकिस्तानी मीडिया का ये भी दावा है कि J-10C एयरक्राफ्टों के साथ China के द्वारा पाकिस्तान को लॉन्ग रेंज के पी एल फिफ्टीन मिसाइल भी सप्लाई किया जाएगा। और इन मिसाइलों को लेकर मीडिया का ये भी दावा है कि ये 200 किलोमीटर रेंज का मिसाइल होगा। जबकि Pakistan Air Force में इस्तेमाल होने वाले एफ सिक्सटीन और J-10C एयरक्राफ्टों को लेकर चाइनीज एक्सपर्टों का कहना है कि ये एफ सिक्सटीन के तुलना में अधिक ताकतवर है और इस वजह से इन्हें भारतीय वायुसेना के Rafale एयरक्राफ्टों के खिलाफ पाकिस्तान इस्तेमाल कर सकता है। पर दूसरी तरफ अगर हकीकत को देखा जाए तो J-10C Rafale एयरक्राफ्टों के तुलना में काफी अधिक कमजोर एयरक्राफ्ट है। इवन Rafale एयरक्राफ्टों में इतना एडवांस फीचर और इतना एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है जिसका डेवलपमेंट अब तक China के द्वारा करना पॉसिबल नहीं हो पाया। दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।